आपने देखा होगा कि हाथरस की घटना में DM जाकर, जो कलेक्टर है वो जाकर धमका रहा है उसकी जो लड़की मनीषा जिसकी मतलब जिसकी हत्या हुई है, उस लड़की के परिवार वालों को हाथरस में, हाथरस का DM जाके धमका रहा, कह रहा कि ये मीडिया वाले तो आज हैं कल चले जाएंगे, कुछ आज हैं कुछ कल हैं, परसों चले जाएंगे, तुम्हें और हमें ही रहना है। अगर कोरोना से मर गई होती तो क्या मिलता, कुछ भी नहीं, अब तो तब भी पैसे मिल रहे और तुम्हें और हमें ही रहना। ये हिम्मत हो रही है DM की। या DM ये समझ रहा है कि जो, जो मुख्यमंत्री है उसका तेरे सर पे हाथ और मुख्यमंत्री ने खुली छूट दे रखी है गुंडागर्दी करने की, तो तुम जो चाहोगे कर लोगे। DM को जरा होश में रहना चाहिए, ये जनता है, अगर जनता जाग गई तो धरती कम पड़ जाएगी भागने के लिए। देखिए, मैंने आपको कल भी कहा था कि रामराज को आप ध्यान से देखें, जिस राज में महिलाओं पर जबरदस्त तरीके से अत्याचार हुआ, सीता का क्या कसूर था भाई? आप जरा मुझे बताएंगे कि सीता का क्या कसूर था? जब उसकी तीन तीन बार अग्नि परीक्षा ली, अग्नि परीक्षा लेने के बाद भी सीता को सुसाइड करना पड़ा, आत्महत्या करनी पड़ी। धरती में समा जाने का मतलब क्या है? सीधे सीधे आत्महत्या, इसका यह मतलब है, उसको तरीके से समझा जाए तो उस समय भी महिलाओं पर अत्याचार होते थे और वही रामराज है जिसमें महिलाएं किसी हालत में सुरक्षित नहीं हैं। और ये तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देकर जनता की आंख में धूल झोंकने वाली गुंडे, बदमाश और बलात्कारियों की सरकार है, तो इसमें महिलाएं कैसे सुरक्षित रह जाएंगी? आप देखिए, मैंने कल भी आपको कई उदाहरण बताए थे, आपको चित्रकूट का उदाहरण बताया था, कानपुर की घटनाएं बताई थी और आजमगढ़ की, और जाने कितने कितने रोज होते हैं। और ये सबसे बड़ी दुखद बात यह है कि सरकार जो कह रही है, आप सरकार का काम करने का तरीका देखिए आप, कि उस गांव में आप उस पूरी तरह से उस गांव को आपने सील कर दिया है और आप वहां किसी को भी नहीं जाने दे रहे हैं। किसी भी जो सामाजिक कार्यकर्ता है, कोई राजनीतिक व्यक्ति है, किसी पार्टी का व्यक्ति है, आप किसी को नहीं आने दे रहे हैं। आपने पूरा गांव सील कर दिया है, वहां के रास्ते सील कर दिए हैं और उस सब के बावजूद भी चिता की आग, हाथरस की जो वो लड़की है उसकी चिता की आग अभी ठंडी भी नहीं हुई और चार जबरदस्त घटनाएं, उसमें भी लड़कियों के साथ उसी तरह से आप बलरामपुर की घटना देखेंगे, वही लड़की पढ़ते हुए अपने कॉलेज से स्कूल से आती हुई लड़की, लड़की उसको किडनैप किया गया, उसकी जो है कमर की रीढ़ की हड्डी तोड़ी गई, उसके पैर तोड़े गए और बलात्कार उसके साथ में हुआ। ठीक इसी तरह से आप देखेंगे कि बुलंदशहर में वो कांड हुआ है, नाबालिग लड़की के साथ में, बागपत का एक मसला बताया जा रहा है। और अभी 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 की जो आ रही है तीन चार घंटे पहले की स्थिति वो ये है कि भदोही में भी एक नाबालिग लड़की के साथ में इसी तरह की घटनाएं घटी हैं।
उसका जो है सर पत्थर से कुचलकर उसे मार दिया गया है। तो आप समझ सकते हैं, ये जंगल राज, मैं इसे जंगल राज नहीं कहूँगा, ये तो बहुत ही भयानक गुंडों का तांडव जहाँ होता हो ऐसा राज है। और उस गुंडागर्दी में, उस तांडव में प्रदेश की सरकार पूरी तरह से शामिल है। क्यों शामिल है, मैं इसका उदाहरण आपको बताता हूँ। आपने देखा होगा कि हाथरस की घटना में DM जाकर, जो कलेक्टर है वो जाकर धमका रहा है उसकी जो लड़की मनीषा, जिसकी मतलब जिसकी हत्या हुई है, उस लड़की के परिवार वालों को हाथरस में, हाथरस का DM जाके धमका रहा, कह रहा कि ये मीडिया वाले तो आज हैं कल चले जाएँगे, कुछ आज हैं कुछ कल हैं, परसों चले जाएँगे, तुम्हें और हमें ही रहना है। अगर कोरोना से मर गई होती तो क्या मिलता, कुछ भी नहीं, अब तो तब भी पैसे मिल रहे और तुम्हें और हमें ही रहना। ये हिम्मत हो रही है DM की। या DM ये समझ रहा है कि जो, जो मुख्यमंत्री है उसका तेरे सर पे हाथ और मुख्यमंत्री ने खुली छूट दे रखी है गुंडागर्दी करने की, तो तुम जो चाहोगे कर लोगे। DM को जरा होश में रहना चाहिए, ये जनता है, अगर जनता जाग गई तो धरती कम पड़ जाएगी भागने के लिए। DM को और एसपी को, एसएसपी को, इनको सबको समझना चाहिए कि ये अभी जनता सोई हुई है, जागी नहीं है। अगर जाग गई तो धरती कम पड़ेगी भागने के लिए। तो जो कानूनी काम है उस कानूनी काम को पूरी ईमानदारी से, निष्पक्ष रूप से, कानूनी तरीके से करो। हालाँकि तुमने पहले ही उसको खत्म कर दिया है, जो रिपोर्ट आ रही है उन रिपोर्ट के अनुसार से एफआईआर भी तुमने पूरी तरह से बेकार ही कर दी है। एफआईआर में कहीं बलात्कार की बात नहीं है, जो मेडिकल रिपोर्ट है उसमें कहीं पेपर्स में बलात्कार की बात नहीं है। तो तुमने जो कुछ भी कर दिया और लाश को तुमने परिवार वालों को दिए बिना ही जला दिया, खत्म कर दिए, सारे सबूत खत्म कर दिए। तो गुंडागर्दी की हद है, इसकी कोई सीमा मतलब रही नहीं है।
सर, लाश जलाने की जहाँ तक बात है तो पुलिस तो सबसे बड़ी बात है कि पुलिस इतनी जल्दबाजी करी ही क्यों? जब पुलिस इतनी जल्दबाजी करती है तो सर एक सवाल उठता है कि क्या उत्तरप्रदेश की पुलिस लाश से इतनी डरती है कि उसको रातों रात ढाई बजे तीन बजे करीब जलाना पड़ता है? क्या क्या लाश से इतनी डर लगती है?
नहीं, लाश से नहीं डरती है। ये बहुत सुनियोजित एक षड्यंत्र होता है, सोची समझी साजिश के तहत यह षड्यंत्र होता है, जिसमें हर तरह के सबूतों को मिटाने की कोशिश की जाती है और उसी कोशिश के तहत में उस लाश को रात में ही परिवार वालों को दिए बिना ही जला दिया गया। परिवार के लोगों को उस लाश का, उस बच्ची की लाश का अंतिम दर्शन भी नहीं करने दिया गया। यहाँ एक सवाल ये और खड़ा होता है कि क्या वाकई में उसी लड़की की लाश थी? जब आप किसी को देखने ही नहीं दे रहे, परिवार के किसी व्यक्ति ने देखा नहीं है, पूरी तरह से आपने बंद करके रखा है और आपने जला दी, तो क्या पता है कि वो उसी लड़की की लाश है या कोई और है?
कुछ नहीं कहा जा सकता। तो ये सबूतों को मिटाने की बड़ी गहरी साजिश है, जिसमें शासन और प्रशासन दोनों शामिल हैं, नीचे से लेके पुलिस और ये कलेक्टर और इसके ऊपर जितने भी लोग हैं पुलिस वगैरह के, और सरकार इसमें पूरी तरह से शामिल है, इसलिए सब कुछ किया गया है।
सर, क्या आपको लगता है कि दलित होना इतना बड़ा पाप है कि इस तरीके से लगातार घटनाएँ सामने आ रही हैं?
दलित होना तो इस देश में बहुत पहले से ही बहुत ही बड़ा पाप रहा है। आप देखें, एक देसी कहावत है, मैं आपको सुनाता हूं, सुन के अभी आप ये कहेंगे कि क्या इसे देसी कहावत ये है कि भैया इनसे तो, दलितों से तो इस देश की घास भी जलती है, इंसान की तो बात छोड़ो। और जिस देश में इतने हजारों साल तक छुआछूत रही हो, अछूतों को जिस घृणा से देखा जाता था, सारे मानवीय अधिकार जिनके खत्म कर दिए गए थे, जिनको कोई किसी तरह का अधिकार नहीं था, जो अगर वेद का कोई शब्द बोले तो उसकी जीभ काट ली जाए और वेद का कोई शब्द उनके कान में पड़ जाए तो पिघला हुआ शीशा डाल दिया जाए या लाख डाल दी जाए, उस स्थिति से गुजरा है जिसको ना तो संपत्ति रखने का कोई अधिकार, ना पढ़ने का अधिकार, ना किसी भी तरह का अधिकार, जिनको घरों से बाहर रखा जाता था। आज वो लोग पूज्य बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के शुभ कर्मों की वजह से, जो संविधान में उन्होंने प्रावधान कर दिया उसकी वजह से कुछ बढ़ पढ़ पाए हैं, आगे निकल पाए हैं, बढ़ पाए हैं और मेन स्ट्रीम में कदम से कदम मिला के चलने की थोड़ी सी एक कोशिश हुई है, उसे भी खत्म करने देना चाहते हैं। और ये सब उसी जातीय और सांप्रदायिक मानसिकता के तहत ये सब कुछ हुआ है। तो ये जो सब सारी चीजें हैं उसके तहत ही हो रही हैं, इसलिए ये सब कुछ अपराध है, बन रहा है अपराध।
सर, देखा जा रहा है कि उत्तरप्रदेश पे लगातार सवालिया निशान बनता जा रहा है। अब सवाल ये उठ रहा है कि कांग्रेस के जो बड़े लीडर हैं श्री राहुल गांधी जी और साथ में प्रियंका गांधी वाड्रा ने जब हाथरस के लिए, जब पीड़िता को जो घर से मिलने के लिए निकलती हैं तो ये देखा जाता है कि पुलिस धक्के मार कर गिरा देती है। क्या लग नहीं रहा है आपको कि जब कांग्रेस के बड़े आला अधिकारियों को जब धक्के मार करके पुलिस गिरा देती है तो आम जनता को उत्तरप्रदेश में क्या हाल होता हो?
आप शुक्र समझो कि धक्के मार के ही गिराया, नहीं तो वो कुछ भी कर सकती है। वो सारा सब कुछ, सब गाड़ी है, ये है, वो है, पूरी तरह से मार भी सकती है, मतलब हड्डियाँ पसली भी तोड़ सकती है। यूपी पुलिस जिस तरह से कर रही है गुंडागर्दी, वो कुछ भी कर सकती है। इन सारी चीजों तो कोई, कोई नहीं है। मैं नहीं समझता कि ये कोई एक बड़ी बात कर दी है कि उन्हें धक्के मार के गिरा दिया है। वो किसी भी हद तक जा सकते हैं, सबूतों को मिटा सकते हैं, लोगों की आवाज को दबा सकते हैं और अच्छे खासे केस को पूरी तरह से खत्म और बर्बाद कर सकते हैं। मेरा कहना यह है इन सभी लोगों से, चाहे राहुल गांधी हो, चाहे प्रियंका वडेरा हो या कोई भी हो सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ता, सबसे मेरा एक कहना है, साथियों, हाथरस में जाके अब करेंगे भी क्या?
परिवार के लोग जो हैं निश्चित रूप से दुखी हैं, पूरी तरह चारों तरफ से गांव को घेर रखा है। मैं समझता हूं इसका सबसे बढ़िया तरीका जो हो सकता है, हम सब मिलके, सभी सामाजिक कार्यकर्ता, सभी जागरूक साथी, साहित्यकार, पत्रकार जो भी हैं, जो सच के हक में आवाज उठाने की हिम्मत रखते हैं, जितने भी राजनीतिक पार्टियां हैं, सामाजिक संगठन हैं, सब मिलके दिल्ली से लेके लखनऊ के लिए कूच करने का हम लोग सब एक बैठ के प्लान बनाएं, पूरा मास्टर प्लान बनाएं और यहां से लखनऊ के लिए कूच करें और इस गुंडों की सरकार को पूरी तरह से बेदखल करने के लिए, इसका तख्ता पलटने के लिए हम सबको मिलके काम करना चाहिए, तभी रुकेगा। और मैं समझता हूं होना तो चाहिए प्रधानमंत्री का अभी कोई इस पर शायद कोई एक भी जरा बयान वगैरह कुछ आया नहीं है। और वो प्रधानमंत्री हैं जो 2017 में चुनाव के दौरान, चुनाव के दौरान कह रहे थे कि उत्तरप्रदेश का वो हाल है कि बच्चियां यहां निकल नहीं सकती हैं शाम को पांच और छह बजे के बाद में, लड़के जो हैं इस तरह के टोंट कसते हैं। अबे वो तो टोंट कसने की बात करो, यहां तो लड़कियों की बलात्कार कर दिया गया, बलात्कार गैंग रेप हो रहे हैं और उसके बाद में उनकी हत्या हो रही है। और हत्या भी कितनी बुरी तरह से, गर्दन की हड्डी तोड़ी जा रही है, रीढ़ की हड्डी तोड़ी जा रही है, पैरों की हड्डी तोड़ी जा रही है, जीभ काटी जा रही है और उसके बाद सरकार द्वारा, पुलिस द्वारा सबूत मिटाए जा रहे हैं। अंधेरे में ही जो उनका बिना परिवार को दिखाए, शक्ल दिखाए भी, बिना परिवार की उपस्थिति के ही उनका अंतिम संस्कार किया जा रहा है। प्रधानमंत्री को नजर नहीं आता ये। श्रीमान छप्पन इंची चौकीदार महोदय, आपको ये जो सब कुछ हो रहा है नजर नहीं आता आपको? आपको नजर आना चाहिए, आपका बयान आना चाहिए और आपका बयान इस तरह से आना चाहिए कि जो दोषी हैं और पुलिस अधिकारी भी जो दोषी हैं, एक भी पुलिस अधिकारी बचना नहीं चाहिए। और ऐसा DM जो धमकी दे रहा है उस पीड़ित परिवार को, ऐसे DM को इतनी जबर इस तरह की सजा दी जानी चाहिए, उसे तुरंत बर्खास्त किया जाना चाहिए, क्योंकि ये एविडेंस के साथ में छेड़छाड़ है, ये इस सबूतों के साथ में, गवाहों के साथ में गवाहों को धमकाने और सबूतों के साथ में छेड़छाड़ है। तो चाहे DM हो, चाहे एसपी हो, चाहे जो भी पुलिस अधिकारी हो, जितने भी इसमें इन्वॉल्व हैं, सरकार के जितने लोग इन्वॉल्व हैं, चाहे कोई मंत्री है या मुख्यमंत्री भी है, उसको भी इसकी सजा मिलनी चाहिए, तब है। नहीं तो श्रीमान जी आप जो कह रहे हैं ये शुरू से ही वैसे भी सिद्ध है कि आप झूठ के अलावा कुछ नहीं कहते। और आप क्या बचाएंगे, क्या मुख्यमंत्री को कहेंगे, क्योंकि आप ही के संरक्षण में तो चारों तरफ ये सब कुछ हो रहा है। इसलिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा बिल्कुल बेकार। ये गुंडों की सरकार है और गुंडागर्दी पर उतरी हुई है और गुंडों को पूरा संरक्षण दे रही है।
तो क्या?